हर महादेव, आप सभी का मेरे चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। कैसे हैं आप सब? मैं आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ और सुरक्षित होंगे। दर्शकों, 9 मई सोमवार अष्टमी का दिन है। 9 मई सोमवार की अष्टमी पड़ रही है और जब भी सोमवार की अष्टमी पड़ती है यह दिन बहुत ही लाभदायक होता है। सोमवार की अष्टमी शिव और पार्वती के मिलन का दिन होता है। जैसे शिवरात्रि का महत्व होता है वैसे ही सोमवार की अष्टमी का महत्व होता है। कहा जाता है इस दिन यदि भूल से भी कोई व्यक्ति बेलपत्र के वृक्ष के नीचे एक दीपक जला देता है और वहां पर थोड़ा जल चढ़ा देता है तो उसे शिव की प्राप्ति होती है और शिव उनकी मनोकामना को अवश्य ही पूर्ण करते हैं। साथ ही यदि आपका व्यापार नहीं चल रहा है, आपकी कोई मनोकामना है, किसी कार्य को आप पूर्ण करना चाहते हैं किंतु आपके बार बार प्रयास और कई उपायों के बाद भी आपकी मनोकामना पूर्ण नहीं हो पा रही है, तो सोमवार की अष्टमी के दिन आप इस उपाय को अवश्य करें। बहुत छोटा सा और सरल सा उपाय है। सबसे पहले तो आप दिन भर में कभी भी शिव जी को दूध और दही से अभिषेक करें। उसके बाद शीतल शुद्ध जल से उनको जल चढ़ाएं। उसके बाद शाम के समय प्रदोष काल में, शाम का जो समय होता है सूर्यास्त के तुरंत बाद से थोड़ा 1 से 2 घंटे बाद तक, सूर्यास्त के समय प्रदोष काल में शिव जी के मंदिर जाएं और अपनी मनोकामना का एक अक्षत और एक बेलपत्र आप लेकर जाएं। बेलपत्र पर आप केसर मिश्रित जल से ओम लिखे बीच वाली पत्ती पर और दोनों पत्तियों पर आदि शक्ति जगदम्बा, गणेश जी और कार्तिकेय नाम की बिंदी लगाएं। उसके बाद सबसे पहले तो अपनी मनोकामना का अक्षत आप शिवलिंग पर रखें और Shree shivay namastubhayam मंत्र का जाप करें और उसके बाद आप बेलपत्र अर्पित करें। जितने भी आपको बेलपत्र मिले उतने आप ले सकते हैं, 1, 3, 5, 7, इस टाइप से आप बेलपत्र लें और शिव जी को इस दिन बेलपत्र अवश्य ही चढ़ाना चाहिए। इस दिन शिव जी की जो जो प्रिय चीज़ें हैं यदि आप शिव जी को अर्पित करती हैं तो शिव अपनी मन, आपकी जो मनोकामना है उसे अवश्य ही पूर्ण करेंगे। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, हर हर महादेव। यदि आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही आप जब शिवजी के मंदिर जाती हैं तो शिवजी पर जो जल अर्पित करती हैं, यदि आपके घर में कोई रोगी है, किसी को बार बार तबीयत खराब होती है या कोई समस्या है, पेट की समस्या है, कोई भी ऐसी समस्या है, तो जब आप जल अर्पित करते हैं तो अपने कलश को, अपने लोटे को कभी भी खाली न लाएं। उसमें जलाधारी से थोड़ा सा जल वापस आप लेकर आए मंदिर से और वो व्यक्ति जिसे समस्या है, जिसे बीमारी है, जिसे रोग ने ग्रसित करके रखा है, उस व्यक्ति को आप शिवजी का जो जलाधारी का जल है वह जल पिलाएं और साथ में आप बेलपत्र भी लेकर आएं मंदिर से। या दो चीज़ें जब भी आप लेकर आते हैं तो उस व्यक्ति को आप अवश्य खिलाएं। देखिएगा उनकी हालत में अवश्य ही सुधार होगा, उनकी बीमारी धीरे-धीरे ठीक होने लगेगी। Shree shivay namastubhayam. दर्शकों, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर क्लिक कर दीजिएगा, जिससे मेरा जब भी कोई नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुंचेगा। Shree shivay namastubhayam दर्शकों, हर हर महादेव, जय माता दी।